नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CivilX चैनल पर। आज हम देखने जा रहे हैं गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल जो Modern History में टॉपिक है उसकी क्रोनोलॉजी देखेंगे, किसके बाद कौन आया गवर्नर जनरल, ऐसे हम क्रोनोलॉजी देखेंगे। उसके ये पहला पार्ट रहेगा गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल का। फिर उसके बाद हम देखेंगे governor governor general of Bengal ने क्या-क्या कार्य करे अपने कार्यकाल में, है ना। अभी हम क्रोनोलॉजी देखेंगे किसके बाद कौन गवर्नर जनरल आया, बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, हर एग्जाम में पूछा जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। किस कौन सी ट्रिक, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल की क्या देखेंगे हम, ट्रिक देख रहे हैं। तो ट्रिक कुछ इस तरह है होगी। सबसे पहले हम देख लेते हैं कौन-कौन से गवर्नर जनरल आए हैं। पहले, सबसे पहले गवर्नर जनरल थे वॉरेन हेस्टिंग्स। कौन थे आप सब, आप सभी अवगत होंगे इनसे। वॉरेन हेस्टिंग्स सबसे पहले थे। वॉरेन हेस्टिंग के बाद आए लॉर्ड कॉर्नवालिस। ठीक है, कौन आया? लॉर्ड कॉर्नवालिस। अब इनके कार्यकाल याद रखने की तो इतनी खास ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि इनके सिर्फ कार्य याद रखने पड़ते हैं, कार्यकाल ज़रूरी नहीं। ठीक है, इनके जो टाइम पीरियड है रेजिम का। फिर वॉरेन हेस्टिंग के, के बाद कौन आया? कॉर्नवालिस। कॉर्नवालिस के बाद आया जॉन शोर। कौन आया? जॉन शोर। फिर उसके बाद कौन आया? लॉर्ड वेल लेस्ली। ठीक है, वेल लेस्ली। फिर उसके बाद कौन आया? Lord Minto first. अभी हम सब देखेंगे किस तरह हम इनको याद रखेंगे। फिर उसके बाद Lord Hastings, Lord Hastings and the आखिरी वाले गवर्नर जनरल जो आखिरी थे वो याद रखिएगा लॉर्ड एम हर्स्ट। ओके, ये आखिरी वाले थे लॉर्ड हेस्टिंग, लॉर्ड। अब ये क्रोनोलॉजी है, ऐसे जाती है कार, मतलब इसके बाद ये आया, इसके बाद ये आया। तो हमको क्या यही याद रखना है कि क्रोनोलॉजी हम कैसे याद रखें, ट्रिक क्या कहेगी, देखिए वॉरेन हेस्टिंग वार्निंग क्या हो गया? वॉरेन हेस्टिंग, वॉरेन का मतलब समझ जाइए वार्निंग। तो क्या हम कहानी कैसे बनाएंगे? वार्निंग दे रहा है कॉर्न वाला, क्या वार्निंग दे रहा है कौन? कॉर्न वाला शोर करने वाले को। शोर करने वाला क्या शोर कर रहा था? ऑल is well वाला, all is well, all is well ऐसा शोर कर रहा था। फिर ऐसे शोर से परेशान होने के बाद वो सोच रहा था कॉर्न, कॉर्न वाला कि मैं इसका शोर कैसे चुप कराऊं, तो उसने मिंटो की, मिंटोस की गोली खा ली, है ना, मिंटो फर्स्ट, मिंटोस नाम की गोली खाने के बाद उसको आइडिया आया कि मैं हंसते हंसते, क्या हंसते हंसते इस पे हैमर, एमर्स्ट है ना, तो हैमर इसको बोल देंगे, हंसते हंसते इस पे हैमर मार देता हूँ। तो ये एक तरह से कहानी हो गई जिस वजह से हम क्रोनोलॉजिकली याद क्या रख सकते हैं गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल जो इंडिया में आए थे। सबसे पहला कौन था? वॉरेन हेस्टिंग। क्या कैसे याद रखेंगे ट्रिक? वार्निंग दी किसने? कॉर्न वाले ने, किस, किसको? शोर करने वाले को, जो शोर कर रहा था ऑल is well. अब कॉर्न वाले ने सोच, मिंटोस की गोली खाने के बाद सोचा, मतलब कॉर्न वाले ने सोचा कि इसको चुप कर, कैसे कराऊं, तो उसने मिंटोस की गोली खा ली कि इससे आइडिया आएगा, इस, ऐसा सोचकर। तो उसने, उसको आइडिया आया कि हंसते हंसते मैं इसको हैमर मार देता हूँ। तो ये क्लियर हो गया आप सभी को, धन्यवाद।